मसूरी में चंडालगढ़ी में एक घर में आग लग गई, जिसमें घर में रखा लाखों का सामान जलकर स्वाहा हो गया।
और भी आगे का कुछ वो बिल भी दे देना मेरे को।
सूचना मिलते ही मसूरी पुलिस और फायर सर्विस की टीम मौके पर पहुंची और बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया गया। एस डी एम मसूरी नरेश दुर्गापाल मौके पर पहुंचे और तत्काल पीड़ित परिवार को सरकार द्वारा दी जाने वाली राहत राशि रुपए सात हजार का चेक दिया गया। वहीं पीड़ित परिवार को हर संभव मदद करने का भरोसा भी दिलाया गया। साथ ही एस डी एम मसूरी ने कहा कि आग लगने की जांच की जा रही है। प्रथम दृष्टया शॉर्ट सर्किट से आग लगने की बात सामने आ रही है।
मसूरी के शहर के बीच अंदर ही एक हमारा वार्ड है। इस पर एक परिवार में अग्निकांड की सूचना मिली थी, तो तत्कालीन रूप से जो स्थानीय लोग हैं उन्होंने और फायर ब्रिगेड ने मिलकर आग तो बुझा ली है, लेकिन मैं मौके पर हूँ इस वक्त, तो देख रहा हूँ कि काफ़ी नुकसान इनका घर का हुआ है, कम्प्लीटली जल चुका है, बर्तन कपड़े वगैरह कुछ भी नहीं है इस परिवार के पास। तो इमीडिएट सहायता जो तात्कालिक सहायता सरकार की तरफ से है वो हमने इमीडिएट दे दी है आपको, और बाकी जो अन्य चीज़ें हैं इनके घर को दोबारा से रेनोवेट कराने में जो अन्य सहायता होंगी उसकी पृथक से रिपोर्ट बना के हम शासन को भेजेंगे। तो कुछ और मदद गवर्नमेंट से अनुरोध करेंगे कि इनको दे दी जाए ताकि इनका घर दोबारा से बन सके। ये गरीब परिवार है, मजदूरी करने वाले लोग हैं, चार लोग हैं, दो बच्चे हैं, दो मियाँ बीवी थे। तो अभी इनकी आज की तात्कालिक व्यवस्था इनके परिवार में ही कर दी गई है। कल से हमने एक जो स्कूल प्रबंधन जहाँ ये काम करते थे उनसे बात की है, तो जब तक इनका घर नहीं बन जाता इनको अस्थायी रूप से वहाँ ठहराया जाएगा, उसकी व्यवस्था प्रशासन कर रहा है।
newz studio उत्तराखंड के लिए मसूरी से सुनील सोनकर की रिपोर्ट।